हेलो एवरीवन तो ये वाला pinata cake मैंने अपनी मम्मी के बर्थडे पे बनाया था तो मैंने इसको शॉर्ट्स पर तो अपलोड कर दिया और मैंने डिसाइड भी यही किया था कि मैं इसे सिर्फ शॉर्ट्स पर डालूँगी, फुल वीडियो इसकी नहीं बनाऊँगी। पर मेरे साथ ऐसे कुछ एक्सपीरियंस हुए और कई सारी मुश्किलों का सामना करके ये pinata cake मुझसे बन पाया था। तो मैंने सोचा कि जो लोग बेकिंग करते हैं या जो भी जिन्होंने अभी तक pinata cake नहीं बनाया है उनके लिए कुछ सीखने का मौका मिल जाएगा इस वीडियो के थ्रू। तो इसीलिए मैं इस वीडियो को फुल वीडियो पर भी अपलोड कर रही हूँ। तो मेरे पास पिनाटा की जो मोल्ड है ना वो दो है, तो अगर आपके पास एक है तो आप एक में भी एडजस्ट कर सकते हो। तो मैंने ना दो तीन बार चॉकलेट वाइट चॉकलेट मेल्ट करके मोल्ड में डाल के इस तरह से कवर किया। तो आपको सबसे पहले एक लेयर डालनी है, फिर उसे थोड़ा टाइम फ्रिज में रखना है। वो जब सेट हो जाएगा तो सेकेंड लेयर डालनी है और जब सेकेंड लेयर सेट हो जाएगी तो थर्ड लेयर डालनी है। तो इस तरह से कर करके ना आपको अपना जो पिनाटा का कवर है वो रेडी कर लेना है। तो जो फर्स्ट चीज़ मुझे रियलाइज़ हुई ना, तो आपको ना सिर्फ दो लेयर्स भी अगर आप पिनाटा में डालते हो ना, वाइट चॉकलेट या डार्क चॉकलेट, आपको जो भी लेना है आप ले सकते हो। मेरे घर पे ज़्यादा किसी को डार्क चॉकलेट नहीं पसंद है तो इसलिए मैंने वाइट चॉकलेट से ही pinata cake बनाया था। तो तीन लेयर ना मेरी शायद ज़्यादा ही मोटी हो गई थी। आप कोई प्रॉब्लम नहीं है, तीन लेयर भी आप कर सकते हो, ऐसी कोई तकलीफ़ नहीं है। बट आप दो लेयर में भी इस pinata cake का जो कवर है वो बना सकते हो। मैंने तीन लेयर इसीलिए बनाई, मेरा फर्स्ट टाइम मैंने इस केक को बनाया तो मुझे ये ज़्यादा डर था कि कहीं ये तोड़ने में, मतलब इस तरह से जो मैं अभी डीमोल्डिंग कर रही हूँ, आपको मैंने ये भी एक्सपीरियंस दिखाया है कि मैं कितना ज़्यादा डर रही थी इस वक्त इसको निकालने के लिए सिलिकॉन मोल्ड में से। तो मैंने बहुत हिम्मत करके इसे निकाला। तो मेरी तीन लेयर थी तो इतनी तकलीफ़ नहीं हुई, निकल गई थी। बट फिर भी थोड़ा तो डर लगता है ना जो काम आप फर्स्ट टाइम करते हो उसमें। तो अगर आप दो लेयर भी डालोगे तो शायद अच्छे से ही पिनाटा निकल जाएगा। तो ये देख सकते हैं आप कितना स्मूथली निकल गया था। मुझे ऐसा लगा कि मैं तो ऐसे ही डर रही थी, पर फिर भी डर तो लगता है थोड़ा सा। और सेकेंड वाले मोल्ड में जो कॉन्फिडेंस मुझमें आया वो अलग ही लेवल का था। तो आप देख सकते हैं कितना फटाफट से मैंने सेकेंड वाले मोल्ड से निकाल दिया। और अब आते हैं सेकेंड मिस्टेक पर, जो जिसने मुझे बहुत ज़्यादा परेशान किया। आपने अगर देखा होगा तो मैंने वाइट चॉकलेट कोट पे लगाया। तो ये गलती आप बिल्कुल भी मत करना, ना तो आप इस पर वाइट चॉकलेट लगाना, ना तो डार्क चॉकलेट लगाना, ना ही क्रीम लगाना, बिल्कुल भी मत लगाना ये सारी चीज़ें, क्योंकि मैं सब कुछ करके देख चुकी हूँ। और मेरा पूरा पूरा pinata cake बनने के बाद pinata cake सीधा मेरे हाथ पर ही गिर गया, क्योंकि वो फिसल गया बोर्ड पे, वो बराबर से स्टिक नहीं हो पाया। तो उसके लिए मैं आपको एक सजेशन दूंगी कि जो चॉकलेट गनाश होता है, अगर आपके पास डार्क वाला है तो आप डार्क वाला लगा दो, जो चॉकलेट वाला हमारा नॉर्मल होता है। और अगर आपके पास वाइट गनाश है तो आप वो भी लगा सकते हो। बट मेरे पास डार्क चॉकलेट का ही गनाश था तो मैंने वही लगाया, तो उससे अच्छे से सेट हो गया था। फिर पिनाटा इधर उधर नहीं गिर रहा था, क्योंकि पूरी डिज़ाइन कंप्लीट होने के बाद दो बार ये pinata cake मेरे हाथों पर आ गया और बोर्ड से अलग हो गया, तो पूरी डिज़ाइन ख़राब हो गई। तो उसके बाद मैंने सोचा कि क्या करूँ, क्या नहीं। फिर मैंने सोचा चलो गनाश से भी हम इसे स्टिक करके देखते तो हाँ फिर गनाश से स्टिक हो गया था तो आप भी यही करना। तो मैं ये वीडियो इसीलिए बना रही हूँ कि आप सभी को ये सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी ना पड़े जो कि मुझे हुई है। उसके बाद में मैंने ना वाइट चॉकलेट से दोनों पिनाटा को स्टिक कर दिया था और फिर इस तरह से मैंने रिबन लगा दी थी। तो मैंने फिर पर्पल कलर की क्रीम से ना इस तरह से डिज़ाइन भी कर दी थी। आपको चाहिए तो आप ये डिज़ाइन कर सकते हो, वरना तो नॉर्मली pinata cake के ऊपर सिर्फ़ चॉकलेट डाल के जेम्स या जो भी चोको चिप स्टिक की जाती है। एक तो मेरे दूसरे केक के ऑर्डर्स भी थे और मुझे ये वाला केक मम्मी के लिए भी बनाना था तो मैंने दूसरे ऑर्डर्स अपने फटाफट कंप्लीट किए थे और उसके बाद मैं ये केक बना रही थी। और बारह बजने वाले थे तो इतनी ज़्यादा घाई में मुझे इस केक को बनाना पड़ गया था फिर और उसके ऊपर से पिनाटा बोर्ड पर रुक भी नहीं रहा था। तो कैसे कैसे करके मैंने मैनेज करके इसे बहुत अच्छे से सेट कर दिया गनाश की हेल्प से। फिर इस तरह से मैंने वाइट चॉकलेट को स्पून की हेल्प से जो पिनाटे के टॉप पर डाल दिया था और फिर उसके ऊपर मैंने जेम स्टिक कर दिया था। और जेम स्टिक करने के बाद मैंने ना वाइट कलर का रोज़ बनाकर पिनाटा के टॉप पे रख दिया क्योंकि उसमें मुझे टॉपर लगाना था हैप्पी बर्थडे मॉम का। और अगर आप वीडियो के स्टार्टिंग में देखोगे तो ब्लैक टॉपर है क्योंकि मेरा एक गोल्डन वाला टॉपर टूट गया था तो इसलिए मुझे फिर वो चेंज करके ब्लैक वाला लगाना पड़ गया था। तो बहुत सारी मुश्किलों के बाद फाइनली pinata cake रेडी हो गया था, जो कि मम्मी को बहुत अच्छा लगा, बहुत पसंद आया था। और अगर आपको भी ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी होगी ना तो इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।